नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel path maker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं एसएससी CHSL जीके के क्वेश्चन जो कि फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए हैं। 14 अक्टूबर 2020 के एग्जाम के एनालिसिस करेंगे दोस्तों हम। अगर आप भाग दौड़ करके थक चुके हैं, सुबह से शाम तक अगर आप थक चुके हैं देख देख के हर चैनल पे कि क्या आया है, क्या आया है, क्या आया है, तो दोस्तों अब अपने मन को शांत कीजिए और path maker यूट्यूब चैनल पे भरोसा कीजिए कि अब जो आपको मिलेगा वो एक निचोड़ मिलने वाला है और पूरी अच्छे से एग्ज़ाम एनालिसिस होने वाली है। क्या पेपर में आया था और क्या आपके पेपर में आने की संभावना है, उन सभी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए, किस देश का पार्ट पासपोर्ट सबसे ज़्यादा पावरफुल है? दोस्तों पासपोर्ट किस देश का सबसे ज़्यादा पावरफुल है, यहाँ पे बात मेन होती है दोस्तों कि पावरफुल किस चीज़ में है वो, ये बात आप ध्यान से सुनेंगे। पावरफुल का मतलब होता है दोस्तों कि आपका जो पासपोर्ट है, किसी भी कंट्री का पासपोर्ट जो है वो मैक्सिमम कितनी कंट्री में वैल्यूएबल है, मतलब कि मान्यता रखता है। तो दोस्तों इस चीज़ में जो वैल्यूएबल सबसे ज़्यादा है वो रहा है जापान का, जो कि दोस्तों जापान का पासपोर्ट 191 कंट्री में वैलिड है। ठीक है, मतलब कि अगर आपके पास जापान का पासपोर्ट है तो आप 191 कंट्री में ट्रेवल कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो आज आया था दोस्तों वो आया था विद्युत का सबसे कम सुचालक कौन सा होता है। दोस्तों दो होते हैं, एक तो होता है गुड कंडक्टर और एक होता है बैड कंडक्टर। वहाँ पे तीन अच्छे कंडक्टर दिए होंगे और एक चौथा जो दिया होगा दोस्तों वो खराब कंडक्टर दिया होगा। मतलब कि अगर हम बात करते हैं दोस्तों सुचालक की, तो सुचालक तो सबसे अच्छा होता है सिल्वर, कॉपर, एल्यूमिनियम, ऐसे ही डिक्रीजमेंट में चलता रहता है। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं कुचालक की, मतलब कि बैड कंडक्टर, तो वो होता है दोस्तों लकड़ी, शीशा, ठीक है, या फिर प्लास्टिक। ठीक है, वहाँ पे आप ऑप्शन के हिसाब से आप मैच कर ली किया होगा, सबसे कम जो मिला होगा आपने वो आंसर लगाया होगा। क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों है, एसबीआई बैंक के वर्तमान अध्यक्ष कौन है। देखिए दोस्तों ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। जो एसबीआई बैंक के जो वर्तमान में जो चेयरमैन है दोस्तों वो दिनेश कुमार खारा हैं, जिनकी अपॉइंटमेंट दोस्तों एक सितंबर को हुई है। कब हुई है दोस्तों? एक सितंबर को इनकी अपॉइंटमेंट हुई है, क्योंकि इकतीस अगस्त को रजनीश कुमार का जो टर्म पीरियड था वो खत्म हो चुका था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार हमारे सामने दोस्तों, लखनऊ किस नदी के तट पर बसा हुआ है? हमारे पास दोस्तों इसका जो आंसर है वो क्या है दोस्तों, वो है गोमती। ये अगर आप हमारी जीके बूस्टअप सीरीज देखते हैं तो दोस्तों आपने उसमें ये क्वेश्चन लगाया भी होगा, मैंने आपको बता रखा है कि जो लखनऊ है गोमती नदी के तट पर बसा हुआ है। क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे सामने दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं? हमारे पास हमारे पास दोस्तों जो इसका आंसर है दोस्तों वो क्या होगा, वो फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट है भारत के रामनाथ कोविंद। देखिए दोस्तों, अभी यहाँ पे पूछा गया है भारत के राष्ट्रपति के बारे में, तो जिसका भी आगे आने वाले, जिसका भी एग्जाम है आगे आने वाली डेटों में, वो ध्यान से देखेंगे दोस्तों। एक तो आप भारत के प्रधानमंत्री कौन से नंबर के हैं, और जो भारत के जो ये जो भारत के जो चीफ जस्टिस हैं और जो भारत के चुनाव आयुक्त हैं, इन सभी के बारे में एक एक बार आप नंबर जो उनका टर्म है वो जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं दोस्तों, भारत के वर्तमान में चुनाव आयुक्त कौन है? इसका जो आंसर है दोस्तों सुनील कुमार अरोड़ा हमारे वर्तमान में चुनाव आयुक्त मतलब कि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया है। और दोस्तों आप इनका भी, जिनका आने वाली शिफ्ट में एग्जाम है, वो इसका ध्यान रखेंगे कौन से टर्म के हैं, ठीक है। सातवां क्वेश्चन हमारे सामने है, मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? हमारे पास दोस्तों जो इसका आंसर है वो है केरल के। दोस्तों अगर आप हमारी जीके बूस्टअप सीरीज देखते हैं तो उसमें भी हमने आपको ये क्वेश्चन करा रखा था, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये तो आ गया मोहिनीअट्टम के बारे में, और जो आगे आने वाले क्वेश्चन है दोस्तों, जितने भी शास्त्रीय नृत्य शैलियाँ हैं वो जैसे कि भरतनाट्यम हो गया, कथक हो गया, कथकली हो गया, ठीक है, आप इन सभी के बारे में पढ़ के जाएंगे। क्वेश्चन नंबर आठ जो आया था दोस्तों आज वो आया था, किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में 15 जनवरी 2020 को अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो दोस्तों इसका आंसर है दोस्तों रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है दोस्तों। और व्लादिमीर पुतिन जो थे दोस्तों, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया है, ये एक सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति की पोस्ट पर रहने वाले व्यक्तियों की लिस्ट में से एक हैं। इन्होंने दोस्तों जो अपना कार्यकाल संभाला था दोस्तों वो आठ साल 128 दिन संभाला था। कितना? एट ईयर और दोस्तों 128 दिन। लेकिन दोस्तों एक व्यक्ति और हैं जिन्होंने इनसे भी ज़्यादा समय तक प्रेसिडेंट पोस्ट पर रहे हैं, ये थे बोरिस येल्सिन, जो कि दोस्तों आठ साल एक सौ चौहत्तर दिन तक अपनी पोस्ट पर रहे थे। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि हमारे पास जो क्वेश्चन पूछा गया था किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में 15 जनवरी 2020 को अपने पद से इस्तीफा दिया, तो वो है दोस्तों व्लादिमीर पुतिन। और दोस्तों अगर हमारे पास आगे आने वाले पेपर में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री को ने अपने पद से इस्तीफा दिया है, तो दोस्तों वो आंसर होगा जापान, ठीक है। क्या होगा दोस्तों? जापान के पीएम शिंजो आबे ने भी हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दिया है और उनकी जगह शुदो हुगो हितो बने हैं प्रेसिडेंट, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर। दोस्तों अगर आप हमारे जीके बूस्टअप सीरीज देखते हैं तो उसके माध्यम से हमने आपको बता भी रखा है। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं दोस्तों क्या आया था, सेलेस्टियन बॉडीज उपन्यास के लेखक या फिर लेखिका कौन है जिन्हें हाल ही में मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हमारे पास देखिए दोस्तों जो इसका आंसर है वो है क्या है, जोखा अलारती हैं। और दोस्तों ये कहाँ की है, ओमान की फर्स्ट लेडी हैं, अरेबियन राइटर, जिनको मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों सेलेस्टियन बॉडीज का लेखक कौन है दोस्तों, वो है जोखा अलहार्थी। दोस्तों आगे आने वाले को जो है क्वेश्चन, जिनके भी शिफ्ट में एग्जाम होगा वो याद रखेंगे दोस्तों बुकर अवार्ड और जो मतलब कि बुकर अवार्ड है वो किस किस को दिया गया था वो आप तैयार करके जाएंगे, ठीक है। और दोस्तों बुकर अवार्ड के साथ साथ ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में भी आप देखेंगे, चौवनवा ज्ञानपीठ अवार्ड और तिरपनवा ज्ञानपीठ अवार्ड किस किस को दिया गया है, ठीक है, वो आप ध्यान से जरूर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दस हमारे सामने दोस्तों, भारत के कौन से राज्य नेपाल के साथ स्थल सीमा साझा करते हैं? दोस्तों हमारे पास वहां पे जो चार ऑप्शन होंगे उनमें से तीन ऐसे होंगे राज्य जो करते थे और एक नहीं करता होगा। या फिर दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि ये इनमें से कौन से राज्य जो है नेपाल के साथ स्थल सीमा साझा नहीं करते, तो उसमें तीन ऑप्शन ऐसे होंगे जो साझा करते होंगे और दोस्तों एक ऑप्शन ऐसा होगा जो साझा नहीं करता होगा। तो दोस्तों हमारे पास जो इसका आंसर होगा, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ऐसे पांच राज्य हैं जो कि नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं, जो कि हैं बिहार, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल। दोस्तों ये पांच राज्य ऐसे हैं जो कि नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। तो दोस्तों अब हमारे जितने भी भारत के पड़ोसी देश हैं, जैसे कि बांग्लादेश हो गया, चाइना हो गया, म्यांमार हो गया, भूटान हो गया, श्रीलंका हो गया, मालदीव हो गया, दोस्तों इनसे रिलेटेड आपके एग्जाम में पोस्ट क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। तो आप इसको प्रिपेयर करके जाएंगे कि चाइना के साथ किन किन देशों की सीमा लगती है, पाकिस्तान के साथ किस किस देश की सीमा लगती है, ये सब आप प्रिपेयर करके जाएंगे। और दोस्तों जो भारत के पड़ोसी देश है अगर उनमें कोई भी चेंजमेंट आया है तो उससे रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारे सामने दोस्तों, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? हमा-, हमारे पास जो इसका आंसर है दोस्तों वो उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को दोस्तों बिहार के चंपारण जिले में चंपारण सत्याग्रह किया गया था दोस्तों महात्मा गांधी के द्वारा। दोस्तों ये क्यों किया गया था? जो चंपारण जिले में जो नील की खेती के मजदूर थे, जो किसान थे दोस्तों, उनसे क्या करवाया जाता था? नील की खेती करवाई जाती थी और उससे दोस्तों उनके खेतों की जो ज़मीन थी वो खराब हो रही थी और उनके लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये अनिवार्य कर दिया था कि आप बीस परसेंट जो ज़मीन है आपकी उस पर आप क्या करेंगे, आप सिर्फ और सिर्फ क्या उगाएंगे दोस्तों, नील उगाएंगे। लेकिन ये किसानों के साथ जाति हो रही थी, इसी के लिए महात्मा गांधी जी ने उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण आंदोलन किया था दोस्तों, और ये लगभग एक साल तक चला था, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की। हरिपुरा में हुए कांग्रेस पार्टी के अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी, जो कि सन उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था? इसका सही आंसर है दोस्तों सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई थी हरिपुरा में कांग्रेस पार्टी की अधिवेशन की अध्यक्षता। देखिए दोस्तों अभी पूछा गया है कांग्रेस पार्टी की मतलब मीटिंग के बारे में, तो आप ध्यान रखेंगे जो उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर पैक्ट था और दोस्तों उन्नीस सौ सोलह का लखनऊ पैक्ट था, और जो दोस्तों जो भारत जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली मीटिंग हुई थी, इसके संस्थापक कौन थे, कब इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। कांग्रेस पार्टी से रिलेटेड क्वेश्चन एक आपके एग्जाम में आने वाले दिनों में पूछा जा सकता है। जैसे कि इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में स्थापना करी थी दोस्तों एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने। इसके जो प्रथम जो अध्यक्ष थे, जहाँ इनका जो सम्मेलन हुआ था, इनकी मीटिंग हुई थी बॉम्बे में, वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। प्रथम मुस्लिम की बात करते हैं दोस्तों तो वो कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। इसमें राष्ट्रीय गान या फिर राष्ट्रीय गीत कब गाया था और कब किसकी अध्यक्षता में गाया गया था? रहीमतुल्ला सयानी की अध्यक्षता में गाया गया था दोस्तों, रविन्द्रनाथ टैगोर ने गाया था। पहली बार स्वराज शब्द का इस्तेमाल कब किया गया था? ठीक है, पूर्ण स्वराज्य की मांग कब की गई थी? ये सभी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह हमारे सामने, महाभियोग की प्रक्रिया का इस्तेमाल किसे उसके पद से हटाने के लिए किया जाता है दोस्तों? तो महाभियोग की प्रक्रिया दोस्तों ये भी मैंने आपको अपने जीके बूस्टअप सीरीज में बता रखा है कि आर्टिकल 61 के तहत दोस्तों ये लाया जाता है और ये जो हमारे प्रेसिडेंट है भारत के, उनको उनके पद से हटाने के लिए ये लाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है दोस्तों? कार्बन के अपर रूप क्या है? हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, देखिए इसके जो अपर रूप है, हीरा होता है, ग्रेफाइट होता है, फुलरिन होता है। और दोस्तों एक ऑप्शन वहां पे ऐसा रहा होगा कि जो उसका अपर रूप नहीं होता। अपर रूप का मतलब क्या होता है दोस्तों, आप ये समझिए, ऐस, कोई ऐसा तत्व जिसके दो या दो से अधिक रूप हो जो एक दूसरे से मतलब कि फिजिकल प्रॉपर्टी के नहीं, केमिकल प्रॉपर्टी उसकी अलग अलग हो, मतलब कि जिनकी प्रॉपर्टीज हो वो एक दूसरे से अलग अलग हो। ठीक है, कार्बन के जो अपर रूप होते हैं दोस्तों, अगर हीरे और ग्रेफाइट की हम बात करें, देखिए दोस्तों अगर आप उन दोनों को जलाएंगे तो सेम तरीके से जलते हैं, हीरा भी और ग्रेफाइट भी। हालांकि कोई भी बेवकूफ़ी होगा जो हीरे को जला के देखेगा, लेकिन मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा रहा हूँ कि हीरा, ग्रेफाइट, फुलरिन आप तीनों को जला के देखेंगे तो एक सामान्य रूप से ही जलेंगे। ठीक है, मतलब ये क्या है दोस्तों, अपर रूप है किसके, कार्बन के। कार्बन के एटॉमिक नंबर क्या होता है दोस्तों, सिक्स होता है। ठीक है, अब आप ध्यान रखेंगे दोस्तों कार्बन से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछ, पूछा जा चुका है, तो अब आप पीरियडिक टेबल से दोस्तों जो भी आपकी जो नोबल गैसेस हैं या फिर हाइड्रोजन है, हीलियम है, इनके रिलेटेड क्वेश्चन आना अब बिल्कुल अमूमन है, पूछा ही जा सकता है आपसे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं दोस्तों, कौन से रक्त समूह को सार्वभौमिक स्वीकर्ता या फिर यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा जाता है? देखिए दोस्तों जीके बूस्टअप सीरीज में मैंने आपको ये क्वेश्चन भी बता रखा है दोस्तों। इसका सही आंसर है ए बी पॉजिटिव, ऐसा ब्लड ग्रुप होता है दोस्तों जो कि यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है। दोस्तों अब ये यूनिवर्सल एक्सेप्टर आ गया दोस्तों, आपके पेपर में आने वाले एग्जाम में यूनिवर्सल डोनर भी आ सकता है, तो जिसका आंसर क्या होगा, ओ नेगेटिव। मेरे ख्याल से दोस्तों लास्ट डेज में अभी जो एक दो शिफ्ट पहले ये पूछा भी जा चुका है कि यूनिवर्सल डोनर कौन सा ब्लड ग्रुप होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह क्या आया था, विटामिन की खोज किसके द्वारा की गई थी दोस्तों? इसका आंसर क्या है, कैसिमिर फंक के द्वारा की गई थी विटामिन की खोज। क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारे सामने, विटामिन सी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? देखिए दोस्तों साइट्रिक एसिड में विटामिन ई सी पाया जाता है, लेकिन हमसे पूछा गया दोस्तों विटामिन सी में, में कौन सा अम्ल पाया जाता है। देखिए तो हमारा क्या आंसर होगा? साइट्रिक एसिड होगा दोस्तों। और यहाँ पे ये क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि विटामिन सी का साइंटिफिक नेम क्या है, तो उसका आंसर क्या होगा दोस्तों? एस्कॉर्बिक एसिड होगा। अब आप देखिए दोस्तों, विटामिन सी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या है और उसकी कमी से कौन सी बीमारी होती है? बी का साइंटिफिक नेम क्या है, उसकी कमी से कौन सी बीमारी होती है? सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, पूछ ही लिया गया आपसे। विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? विटामिन ई की कमी से कौन सी बीमारी होती है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? और विटामिन के की कमी से कौन सी बीमारी होती है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? आप विटामिन का टॉपिक को जरूर ओके कर लीजिएगा, इससे क्वेश्चन आपको 100% दिखेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 जो आया था दोस्तों आज, परमाणु रिएक्टर में कौन सा ईंधन का प्रयोग होता है? दोस्तों इसका आंसर है यूरेनियम का प्रयोग होता है परमाणु रिएक्टर में ईंधन के रूप में। देखिए दोस्तों अब यहाँ पे आ गया परमाणु रिएक्टर में कौन सा ईंधन का रूप में प्रयोग होता है। अब आपसे पूछ सकता है दोस्तों न्यूक्लियर रिएक्टर जो होती है उसमें मंदक के रूप में काम कौन करता है, और आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि न्यूक्लियर रिएक्टर में कौन मतलब कि शीतलक के रूप में काम करता है, ठीक है। तो आप इसको भी अपने मतलब कि नोट डाउन कर लें और उसकी तैयारी कर लें अच्छे से कि शीतलक की बात आएगी तो सोडियम या फिर ग्रेफाइट होगा दोस्तों। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में कौन काम करता है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड या फिर आप जो भी आपको आंसर पता हो आप लगाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 19 जो आया था, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में 2020 में हुई man, man of the series कौन बना था? तो इसका आंसर है दोस्तों जो 2020 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो सीरीज हुई थी उसका man of the series Virat Kohli बने थे। क्वेश्चन नंबर 20 जो आया था दोस्तों, भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? इसका सही आंसर है दोस्तों सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो थे भारत के दूसरे राष्ट्रपति बने थे। दोस्तों ये प्रथम उपराष्ट्रपति थे, दो बार उपराष्ट्रपति की पोस्ट पर रहे थे और दोस्तों एक बार ये राष्ट्रपति की पोस्ट पर रहे थे। और दोस्तों इन्हीं के जन्मदिन की याद में 5 सितंबर को दोस्तों क्या मनाया जाता है? 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों अगर हमसे पूछ लिया जाए विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो वो दोस्तों 5 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 जो आज आया था दोस्तों, सलाल परियोजना किस का निर्माण किस नदी पर किया गया है दोस्तों? इसका सही आंसर है चिनाब नदी पर किया गया है दोस्तों सलाल परियोजना का निर्माण। और दोस्तों ये कहाँ पे है दोस्तों? ये है आपका जम्मू एंड कश्मीर में। अब सलाल परियोजना आ गया है दोस्तों तो आपके पास दलहस्ती परियोजना भी आपके पूछा जा सकता है, वो भी आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 22 जो आया था दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा मंत्रियों की परिषद लोकसभा के लिए सामूहिक रूप से जिम्मेदार होती है? तो इसका सही आंसर दोस्तों अनुच्छेद 75 के तहत, ठीक है। मंत्री परिषद का गठन किया गया है और अनुच्छेद 75 में ही ये डिस्क्राइब भी किया गया है कि जो मंत्री परिषद होगी वो लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। क्वेश्चन नंबर 23 जो है दोस्तों, हाइपोकैलेमिया रोग किसकी कमी से होता है दोस्तों? हाइपोकैलेमिया जो रोग है दोस्तों पोटेशियम की कमी से होता है। और दोस्तों इसमें इसका क्या मतलब है, क्या होता है इस रोग में? इस रोग में दोस्तों जो हमारे ब्लड है उसमें कैल्शियम की मात्रा बहुत कम हो जाती है और इससे शरीर में थकान बहुत ज़्यादा रहने लगती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 जो आज पूछा गया था दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट में, शिवालिक हिमालय के कौन से पार्ट में स्थित है दोस्तों? तो इसका आंसर है निचले पार्ट में या फिर साउदर्न पॉइंट में स्थित है दोस्तों। और ये हम इसको ये भी कह सकते हैं बाहरी हिस्से में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर 25 जो आज पूछा गया था दोस्तों, पृथ्वी से 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर वातावरण में कौन सा मंडल उपस्थित है? तो इसका आंसर दोस्तों बहिर्मंडल उपस्थित है पृथ्वी से 10,000 किलोमीटर की हाइट पर, ठीक है, 10,000 किलोमीटर की हाइट से ऊपर जाने पर, ठीक है। तो दोस्तों आज यही क्वेश्चन पूछे गए थे, क्वेश्चन नंबर 25। आज की वीडियो यही समाप्त होती है दोस्तों। अगर कोई भी क्वेश्चन ऐसा है दोस्तों जो मैंने आपको बताया और आपके पेपर में वो नहीं आया था, या फिर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो मैंने नहीं बताया और आपके पेपर में आया था, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि इससे, इसके द्वारा जो जिन भी बच्चों का आने वाले एग्ज़ाम, आने वाले दिनों में एग्ज़ाम है उनके लिए फ़ायदा हो सके। देखिए दोस्तों, आपके पास जितनी भी नॉलेज है और जितना भी आप जानते हैं कि आपके पेपर में क्या आया था, वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, ताकि आने वाले बच्चों के एग्ज़ाम जिनके भी हैं उनको फ़ायदा हो सके। और दोस्तों आप ध्यान रखिएगा इस बात को कि आपको इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला। आप जितना ज़्यादा अपनी नॉलेज को शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा अपने ज्ञान को शेयर करेंगे, उतना ही ज़्यादा वो बढ़ता है। तो आप ये ना सोचें कि आप किसी को बताएंगे तो वो ज़्यादा मार्क्स ऑक्यूपाई कर लेगा, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। हर किसी की अपनी अपनी किस्मत होती है, हर किसी की अपनी अपनी मेहनत और अपने प्रयास होते हैं जिसके द्वारा वो नौकरी को और अपने सपनों को, सरकारी नौकरी के सपनों को पाने का जो होता है उसका सपना, उसको साकार करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।